हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। CRPF की हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की कब रिजल्ट आएगी जो 11 मार्च तक कंडक्ट कराया गया था आपकी भर्ती परीक्षा, काफ़ी ज़्यादा लोगों के ये सवाल है। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं इन्फॉर्मेशन कुछ लेटेस्ट मिली है इन्फॉर्म करने वाला हूं। साथ के साथ ये भी मैं बताऊंगा कि आपका टाइपिंग टेस्ट कब कंडक्ट कराया जाएगा। तो बने रहिए दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, क्योंकि हर एक अपडेट जो कुछ भी इंपॉर्टेंट आती है वही आप लोगों को केवल इन्फॉर्म किया जाता है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ फॉर्म कब आया था, साथ के साथ दोस्तों उसके एग्जाम कब कंडक्ट कराए गए। यहाँ पर दोस्तों 22 फरवरी से लेकर 28 फरवरी था, उसे दोस्तों खिसका कर 11 मार्च रख दिया गया था, शायद आप लोगों को पता होगा। यहाँ पर दोस्तों समझने योग्य बात यह है कि करीब 10 दिन आपके एग्ज़ाम खसक गए थे और आगे रिजल्ट दोस्तों आप लोगों को इसमें बताया गया था कि 11 अप्रैल को आएगा, बट दोस्तों जब इसका 10 दिन करीब एग्ज़ाम खिसक गया था तो 10 दिन मानकर चलिए कि आपके रिजल्ट भी आगे खिसकेंगे। आप लोगों का यही इन्फॉर्मेशन भी मिल रहा है कि 26 अप्रैल से पहले पहले या फिर दोस्तों 26 अप्रैल तक मान लीजिए रिजल्ट कभी भी घोषित हो जाएगा। 26 अप्रैल को भी आ सकता है, 25 अप्रैल को भी आ सकता है या फिर उससे पहले भी आ सकता है। इसके अलावा दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि आपका टाइपिंग टेस्ट कब कंडक्ट कराए जाएंगे। दोस्तों मई के सेकंड वीक में आपकी टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट होने की एक्सपेक्टेशन है। ये दोस्तों आधिकारिक अपडेट मिल रही है। कट ऑफ थोड़ा सा इंक्रीज हो सकता है इसका, क्योंकि करीब दोस्तों 1400 कुछ वैकेंसी है और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इस भर्ती परीक्षा में पार्टिसिपेट हुए हैं। इसके अलावा आप लोगों के लिए कोई भी इंफॉर्मेशन आएगी इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।